रहा है आपको कि फतेहपुर के कायम खानी नवाब हैं फदन खां, उनकी जो पुत्री है कृष्ण की अनन्य भक्त थी, कौन है? फतेहपुर आप सब जानते हैं कहां पर है, यह है सीकर के अंदर। तो राजस्थान जिले के यानी कि सीकर जिले के फतेहपुर के अंदर कायम खानी नवाब हैं फदन खां, उनकी जो पुत्री है वो भगवान श्री कृष्ण की अनन्य भक्ति थी, यानी कि भक्ति किया करती थी। क्या नाम था उसका? रत्नावली, उष्णा, योगिनी नूराबाई या ताज बेगम। देखिए भगवान श्री कृष्ण की भक्ति की हम बात करते हैं तो वैसे तो राजस्थान की राधा कहा जाता है किसे? याद रखिएगा मीराबाई को। मीराबाई भी तो भगवान श्री कृष्ण की ही भक्ति किया करती थी। तो राजस्थान की मीरा है कौन? सॉरी, राजस्थान की राधा कौन है? मीराबाई। एक क्वेश्चन यहां से बनता है जो अभी सीटी के जैसे पेपरों में पूछा गया था कि राजस्थान की दूसरी मीरा कौन है? तो याद रखिएगा राजस्थान की जो दूसरी मीरा है वो है रानाबाई। रानाबाई भी आप जानते होंगे, हरनावा गांव है, वहां पर इनकी धाम है और हरनावा वो परबतसर में है, डीडवाना कुचामन जिले के अंदर वर्तमान। आपसे क्वेश्चन है कि वागड़ की मीरा किसे कहा जाता है? आपसे क्वेश्चन है शेखावटी की मीरा किसे कहा जाता है? आपसे क्वेश्चन है डांग की मीरा किसे कहा जाता है? आपसे क्वेश्चन है मत्स्य प्रदेश की मीरा किसे कहते हैं? एक तो शेखावटी के अंदर कृष्ण की जो अनन्य भक्तनी हुआ करती थी वो है आपके कौन? ताज बेगम। एक यहां से इस प्रकार से क्वेश्चन आ जाता है आपके सामने कि वागड़ की मीरा कौन है, तो याद रखिएगा आप कहेंगे गंवरी बाई। शेखावटी की मीरा कौन है, तो आप कहेंगे सर करेमती बाई। डांग की मीरा कौन है, तो आप कहेंगे भोली गुजरी। मत्स्य प्रदेश की मीरा कौन है, ये तो आप ही बताइए, मत्स्य प्रदेश की मीरा किसे कहा जाता है? चलिए तो यहां पर जो ऑप्शन नंबर है वो हो जाएगा आपके सामने डी इज करेक्ट आंसर, याद रखिएगा ताज बेगम। ठीक है, अगला लीजिए। अगला है वे संत जिन्होंने भक्ति को मोक्ष प्राप्त का साधन बताया तथा निर्गुण ब्रह्मा की उपासना पर बल दिया। वे संत कौन से हैं जिन्होंने भक्ति को मोक्ष प्राप्ति का साधन बताया है और निर्गुण ब्रह्मा की उपासना पर बल दिया है? धनाई, दुर्लभ जी, पीपा जी या मीराबाई? आप कहेंगे सर ये जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन है ये जिनसे पूछा गया है वो है संत पीपा। कौन है? संत पीपा। याद रखिएगा ये जो संत पीपा है ये रामानंद जी के शिष्य हैं। हमारे राजस्थान में रामानंद जी के दो शिष्य हैं, एक तो संत पीपा और एक है याद रखिएगा संत धन्ना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो यहां पर ऑप्शन नंबर है सी। लेकिन याद रखिएगा संत पीपा से संबंधित के दर्जी जो समुदाय है, दर्जी समुदाय के देवता है।
इसके अलावा जो संत पीपा है, याद रखिएगा, पूछा जाए इनका मंदिर कहाँ पर है तो याद रखिएगा संत पीपा का जो मंदिर है वह है समदड़ी। समदड़ी वर्तमान के अंदर कहाँ है तो याद रखिएगा बालोतरा। इनकी जो गुफा है वो कहाँ पर है तो याद रखिएगा टोडा। टोडा कहाँ पर है तो याद रखिएगा केकड़ी। और इनकी जो छतरी है वो कहाँ पर है तो याद रखिएगा गागरोन। गागरोन तो आप सब जानते ही हैं कहाँ है, झालावाड़। ठीक है, तो ये है आपके संत पीपा। अगला देखिए, अगला है कि भारतीय समाज विज्ञान एवं अनुसंधान परिषद ICSSR यानी कि भारतीय समाज विज्ञान एवं अनुसंधान जो परिषद है नई दिल्ली, उसके द्वारा भीली भाषा के शास्त्रीय अध्ययन हेतु प्रोजेक्ट दिया गया है कौन से विश्वविद्यालय को? यानी कि अभी हाल ही के अंदर नई दिल्ली में याद रखिएगा भीली भाषा के शास्त्रीय अध्ययन हेतु एक प्रोजेक्ट दिया गया है भारतीय समाज विज्ञान एवं अनुसंधान परिषद नई दिल्ली द्वारा कौन से विश्वविद्यालय को? तो याद रखिएगा वो है आपके सामने डॉक्टर जयनारायण विश्वविद्यालय। और ये डॉक्टर जयनारायण विश्वविद्यालय कहाँ पर है तो आप सब परिचित है जोधपुर। ऑप्शन नंबर है आपके सामने बी इज करेक्ट आंसर. अगला लीजिए, अगला है कि वे दादूपंथी संत जो गरीबदास जी द्वारा गद्दी त्यागने पर प्रमुख गद्दी पर आसीन हुए। देखिए सबसे पहले तो संत कौन थे? दादू, संत दादू दयाल थे। दादू दयाल के जो उत्तराधिकारी बने थे, संत दादू दयाल के जो उत्तराधिकारी थे वो थे कौन? याद रखिएगा गरीबदास जी। और गरीबदास जी के बाद में उस गद्दी के उत्तराधिकारी कौन बने थे? तो याद रखिएगा वो थे मिश्कन दास जी। मिश्कन दास जी। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया है कि दादू दयाल के बाद उत्तराधिकारी कौन बने थे? याद रखिएगा गरीबदास जी। और गरीबदास के बाद कौन बने हैं? याद रखिएगा मिस्कन दास जी। ऑप्शन नंबर है बी इज करेक्ट आंसर. और बात है ये किसकी? याद रखिएगा संत दादू दयाल की। ठीक है, चलिए तो ऑप्शन नंबर हो गया आपके सामने बी इज करेक्ट आंसर, याद रखिएगा। ठीक है, शाबाश। लीजिए अगला, अगला है कि नाथ संप्रदाय की मान नाथी शाखा का प्रमुख केंद्र नहीं है, यानी कि इनमें से नाथ संप्रदाय का कौन सा केंद्र नहीं है? जिंदगी भर दूल्हे के वेश धारण और घूमने वाले गोविंद मीणा वो थे रजब जी, संत रजब जी जो सांगानेर के पठान हुआ करते थे।
वो थे संत दादू दयाल के प्रसिद्ध शिष्य, ठीक है? यहाँ पर पूछा जा रहा है कि नाथ संप्रदाय का कौन सा केंद्र नहीं है। देखिए, श्री मंदिर, उदय मंदिर और महामंदिर। आप कहेंगे, सर, ये तीनों ही रिलेटेड हैं नाथ संप्रदाय से, जबकि जो नहीं है वह है पुष्कर, याद रखिएगा, ठीक है? और यहाँ पर कौन सा नाम दिया है? याद रखिएगा, माँ नाथी संप्रदाय की शाखा का प्रमुख केंद्र नहीं है पुष्कर। नाथ संप्रदाय की आप बात करते हैं तो याद रखिएगा, नाथ संप्रदाय का सर्वाधिक जो प्रभाव है वो याद रखिएगा मारवाड़ के एक शासक हैं मान सिंह राठौड़, इनके समय ज्यादा दिखाई देता है। इसीलिए याद रखिएगा मान सिंह राठौड़ ने अपने गुरु जिनका नाम है आयस देवनाथ, इसी आयस देवनाथ के लिए चौरासी खंभों का मंदिर बनाया था। छतरी तो आप जानते ही हैं कहां पर है, याद रखिएगा चौरासी खंभों का मंदिर बनाया, उसी मंदिर का नाम है महामंदिर है। और ये महामंदिर कहां पर है तो याद रखिएगा जोधपुर, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा। अगला लीजिए, अगला है नराकाष्ठू द्वारा उत्कृष्ट क्रियान्वयन हेतु पुरस्कार प्रदान किया गया है। डीएमआरसी जोधपुर, आफरी जवाहरलाल केंद्र या फिर केंद्रीय विश्वविद्यालय अजमेर। यानी कि इनमें से ऐसी कौन सी संस्था है जिसको उत्कृष्ट कार्य के लिए पुरस्कृत किया गया है, बताइए कौन सा है? डीएमआरसी जोधपुर पूछ रहा है, आफरी जवाहर कला केंद्र या फिर केंद्रीय विश्वविद्यालय अजमेर। याद रखिएगा ये जिस संस्था को पुरस्कृत किया गया है वो है आपके डीएमआरसी जोधपुर, ठीक है। आफरी आप सब जानते ही हैं कहां पर है, जोधपुर के अंदर। आफरी की स्थापना कब हुई है? अच्छा, एक आफरी भी है और एक काजरी भी है। अक्सर दोनों ही संस्थाएं इंपॉर्टेंट होती है एग्जाम के लिए। काजरी संस्था है, ये भी कहां पर है, याद रखिएगा जोधपुर में, स्थापना है 1959 के अंदर, ठीक है। जवाहर कला केंद्र तो आप जानते ही हैं जयपुर के अंदर है, 1993 में स्थापित है, ठीक है, याद रखिएगा। तो जिस संस्था को दिया गया है वो है आपके डीएमआरसी जोधपुर। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन, अगला पूछ रहा है कि शैव मत के अनुसार भगवान शिव के 28वें अवतार आचार्य लकुलीश को माना जाता है। खाली जगह राज परिवार इसी लकुलीश सौमेत को मानने वाला रहा है, कौन सा? शैव मत। शैव मत के अनुसार भगवान शिव के 28वें अवतार हैं आचार्य लकुलीश, उनको मानने वाला राजस्थान का कौन सा राज परिवार है? ऑप्शन है मारवाड़ है, आमेर है, मेवाड़ है या फिर जैसलमेर। तो याद रखिएगा शैव मत और लकुलीश की बात हो रही है तो वह है आपके सामने मेवाड़, मेवाड़ राज परिवार। भाई आप पढ़ते हैं ना मेवाड़ के अंदर कौन है? बप्पा रावल। और बप्पा रावल के गुरु कौन है? याद रखिएगा हारित ऋषि।
याद रखिएगा ऑप्शन नंबर है सी इज़ करेक्ट आंसर, याद रखिएगा। लीजिए अगला, अगला है आत्माराम परंपरा के संतों में पचास वाणियाँ संकलित है। ज्ञानमती बाई, रामनाथ जी, जाम्भोजी या चरणदास जी। आत्माराम परंपरा के संतों में पचास वाणियाँ, देखिए चौबीस बणिया तो किसकी रचना है? याद रखिएगा चौबीस बणिया तो रचना है रामदेव जी की। यहां पर पूछा जा रहा है पचास वाणियाँ किसकी रचना है, तो याद रखिएगा ये है आपके ज्ञानमती बाई की, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर है यहां पर A is correct answer, A is correct answer. अगला, अगला है कि राष्ट्रीय जूनियर योगा प्रतियोगिता, राष्ट्रीय जूनियर योगा प्रतियोगिता जलंधर में राजस्थान से सिल्वर मेडल प्राप्त खिलाड़ी है ममता साहू, कमल आचार्य, सावंतराम या फिर ऋतिक बिश्नोई। यानी कि जो जलंधर के अंदर राष्ट्रीय जूनियर योगा प्रतियोगिता हुई है वहां पर सिल्वर मेडल प्राप्त करने वाला खिलाड़ी कौन है? ममता साहू है, कमल आचार्य है, आपके सावंतराम है या ऋतिक बिश्नोई है? तो आप कहेंगे सर ऑप्शन नंबर है वो है डी, ऋतिक बिश्नोई। अब देखिए प्रत्येक दिन हम करंट के हिसाब से किसी ना किसी खिलाड़ी या किसी ना किसी पुरस्कार की रोजाना हम बात करते हैं, ठीक है। लीजिए अगला क्वेश्चन, अगला क्या है? अगला है कि निम्न में से वह शासक जिन्होंने रामानंदी संप्रदाय को प्रश्रय दिया था, मोटा राजा उदय सिंह है, सवाई जय सिंह है, उमेद सिंह है या फिर तेज सिंह है, बताइए। हाँ, रामानंदी संप्रदाय की बात हो रही है यहाँ पर। बता सकते हैं आप रामानंदी संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ है? रामानंदी संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ है? यहां पर पूछा गया है कि रामानंदी संप्रदाय को प्रश्रय देने वाले कौन थे, तो याद रखिएगा वो है आपकी सवाई जयसिंह। कौन थे? याद रखिएगा Sawai Jai Singh, very very important. और याद रखिएगा विशेष बात कि ये जो रामानंदी संप्रदाय है इसके फाउंडर कौन थे? आप राजस्थान में किसे पढ़ते हैं तो कहेंगे आप वो है कृष्णदास प्यारी, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। हाँ, बाकी इसकी प्रमुख पीठ तो आप बताइएगा कमेंट करके। तो इनको आश्रय देने वाले कौन थे? याद रखिएगा सवाई जयसिंह।
लीजिए, अगला क्वेश्चन, अगला है आपके सामने कि वे संत जिनका प्रारंभ में पैसा लूटमार था, यानी कि वो पैसे से लूटमार हुआ करते थे, बाद में एक संन्यासी के उपदेश से निर्गुण भक्ति को अपनाकर कुरीतियों का विरोध किया। यानी कि हमारे राजस्थान में ऐसे कौन से संत थे जो पहले पैसे से लूटमार किया करते थे, लेकिन आगे चलकर एक संन्यासी के उपदेश से इतने प्रेरित हो गए कि फिर उन्होंने निर्गुण भक्ति को अपनाकर कुरीतियों का विरोध किया। लालदास जी, लक्कड़दास जी, हरिदास जी या फिर सुंदरदास जी। आप कहेंगे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, पूछा जाता है कि राजस्थान में आधुनिक वाल्मीकि किसे कहा जाता है? राजस्थान का आधुनिक वाल्मीकि, क्योंकि आप सब जानते हैं कि वाल्मीकि जी पहले डाकू थे, आगे चलकर संत बने। ऐसे ही हमारे राजस्थान में एक संत हैं जिनका नाम है संत हरिदास जी, याद रखिएगा, संत हरिदास जी। संत हरिदास जी जिनका जन्म जो है वो डीडवाना जिले के कापड़ोद गांव में हुआ है, याद रखिएगा। कौन सा है? कापड़ोद गांव, जो कि कहां पर है? डीडवाना, कुचामन जिले में, ठीक है। इनका जो संप्रदाय है उसका नाम भी है हरिदासी संप्रदाय या फिर याद रखिएगा निरंजनी संप्रदाय। इस हरिदासी या फिर निरंजनी संप्रदाय की जो प्रमुख पीठ है वो है डीडवाना के गाडा में, गाडा गांव, ठीक है। तो संत हरिदास जी को कहा जाता है राजस्थान का आधुनिक वाल्मीकि। लीजिए अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्न में से UNESCO Asia Pacific award of merit 2023 से सम्मानित है। जवाहर कला केंद्र Rajasthan, Nanjangud place Karnataka, Bikaner house New Delhi या राजस्थान हाउस मुंबई। बताइए, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है भाई। यूनेस्को द्वारा याद रखिएगा very very important Asia Pacific, Asia Pacific award of merit 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो याद रखिएगा जिसे सम्मानित किया गया है वो है बीकानेर हाउस। इसका नाम बीकानेर हाउस है, बाकी ये है कहां पर? याद रखिएगा नई दिल्ली। कहां पर है ये? नई दिल्ली के अंदर। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर है वो है सी इज करेक्ट आंसर. हाँ, सी इज करेक्ट आंसर. लीजिए अगला, अगला है कि मान्यताओं के अनुसार कमलनाथ महादेव की स्थापना स्वयं लंकापति रावण ने की थी। इस मंदिर के जीर्णोद्धार हेतु मई 2023 में राज्य सरकार ने 2 करोड़ रुपए की राशि जारी की, कहां स्थित है? ऐसी मान्यता है कि कमलनाथ महादेव के मंदिर की स्थापना स्वयं लंकापति रावण ने की थी। इस मंदिर के जीर्णोद्धार हेतु मई 2023 में राज्य सरकार द्वारा हाँ दो करोड़ रुपए की राशि जारी की गई थी, ये कहाँ स्थित है बताइए। तो ये जो कमलनाथ महादेव मंदिर है ये कहाँ पर? तो याद रखिएगा ये है आपके झाड़ोल में। झाड़ोल कहाँ है? याद रखिएगा उदयपुर में। झाड़ोल कहाँ पर है? उदयपुर। ऐसा कहते हैं कि इस मंदिर की स्थापना स्वयं किसने की है? लंकापति रावण ने। और याद रखिएगा उत्तर भारत का बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है, उत्तर भारत का एकमात्र रावण मंदिर कहाँ है? तो याद रखिएगा उत्तर भारत का एकमात्र जो रावण मंदिर है वो बना है मंडोर में। मंडोर कहाँ पर है? याद रखिएगा जोधपुर में। ये भी एक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर है आपके सामने ए is a correct answer. हाँ, झाड़ोल। अगला लीजिए, अगला है कि बाडोली जो मंदिर है वहां पर घाटेश्वर महादेव से वर्ष 1977 में चोरी हुई भगवान नरेश यानी कि जो नटराज की बहुमूल्य मूर्ति थी उनको पुणे ब्रिटिश म्यूजियम से भारत लाया गया, जिसे राज्य सरकार को जनवरी 2023 में सौंपा गया। उक्त जो प्रतिमा है वो किस काल की थी, ये पूछा जा रहा है। देखिए बाडोली जो मंदिर है, अब बाडोली मंदिर कहां पर है? तो याद रखिएगा बाडोली चित्तौड़गढ़ में। समय में जो घाटेश्वर महादेव 1900 कब हुई देखिए, वर्ष 1977 में चोरी हुई भगवान नरेश या नटराज की बहुमूल्य मूर्ति को पुणे ब्रिटिश म्यूजियम से भारत लाया गया, जिसे राज्य सरकार को जनवरी 2023 में सौंपा गया। उक्त जो प्रतिमा है वो किस काल की है? अब देखिए ऑप्शन है आपके सामने, गुप्त काल है, मौर्य काल है, प्रतिहार काल है या फिर आधुनिक काल है। तो याद रखिएगा वो है प्रतिहार कालीन की। ऑप्शन नंबर जो है वो कौन सा है? C is the correct answer. लीजिए अगला, अगला है कि जैविक कृषि को बढ़ावा देने हेतु सम्मानित जगदीश प्रसाद का संबंध कहां से है? जयपुर, नीम का थाना, अनूपगढ़ या झालावाड़। जैविक कृषि, जैविक कृषि को बढ़ावा देने हेतु सम्मानित जगदीश प्रसाद कहां के हैं? तो याद रखिएगा नीम का थाना। ऑप्शन नंबर है बी इज करेक्ट आंसर. ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन एग्जाम के अंदर पूछ लिए जाते हैं, याद रखना कि जैविक कृषि को बढ़ावा देने के लिए वर्तमान के अंदर जो जगदीश प्रसाद है उनका संबंध राजस्थान के कौन से जिले से है? तो याद रखिएगा नीम का थाना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगला लीजिए, अगला है कि देवगिरी महाराष्ट्र के हेमाडपंथी के समकक्ष राजस्थान का एकमात्र भूमिज शैली का मंदिर कौन सा है? बताइए। देखिए वैसे आप सब जानते हैं कि मंदिर निर्माण शैली में उत्तर भारत की कोई शैली है तो वो कौन सी है? नागर शैली। इसी नागर शैली की उपशैली है कौन सी? भूमिज शैली। इसी की उपशैली कौन सी है? याद रखिएगा, भूमिज शैली। और अक्सर क्वेश्चन बनता है यहीं से कि राजस्थान का सबसे प्राचीन मंदिर जो कि किस शैली में निर्मित है? भूमिज शैली में, वो है याद रखिएगा पाली का शेवाड़ी जैन मंदिर। कई बार तो डायरेक्ट ही पूछा जाता है कि सेवाड़ी जैन मंदिर कहाँ है, याद रखिएगा पाली में। तो यहाँ पर ये सब प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं। आप पुराने पेपर उठाकर देखेंगे तो ये भी पूछा गया है कि ये जो भूमिज शैली है ये किसकी उपशैली है? नागर शैली की, याद रखिएगा, ठीक है। तो उत्तर भारत के अंदर जो मंदिर निर्माण शैली है वो है नागर शैली। नागर शैली की उपशैली है भूमिज शैली, और भूमि शैली में राजस्थान में निर्मित सबसे प्राचीन कोई मंदिर है तो याद रखिएगा वो है शेवाड़ी जैन मंदिर, और ये भी कहां पर है? याद रखिएगा पाली में, ठीक है। चलिए अगला, अगला है कि लक्ष्मीनाथ, रत्नेश्वर महादेव, टिक्कम राय और खुशाल राजेश्वरी के मंदिर निम्न में से किस दुर्ग में स्थित है? जूनागढ़ में है, सोनारगढ़ में है, कुंभलगढ़ में है या फिर गागरोन के अंदर है? बताइए ये कहां पर है मंदिर? लक्ष्मीनाथ, रत्नेश्वर महादेव, टिक्कम राय, खुशाल राजेश्वरी के मंदिर निम्न में से किस दुर्ग में स्थित है? जूनागढ़ में है, सोनार में है, कुंभलगढ़ में है या फिर गागरोन में? ऑप्शन नंबर है बी is correct answer, याद रखिएगा सोनार दुर्ग में है ये। सोनार दुर्ग कहां पर है? तो याद रखिएगा जैसलमेर में। जैसलमेर याद रखिएगा जिसे येलो सिटी बोलते हैं, पीला शहर, सोनार दुर्ग याद रखिएगा। कई बार यहां से क्वेश्चन आता है ये कि राजस्थान का सर्वश्रेष्ठ धानवन दुर्ग कौन सा है? याद रखिएगा सोनार दुर्ग। धानवन दुर्ग का मतलब है ऐसा किला जो मरुस्थल यानी कि रेगिस्तान में बना हुआ हो, ठीक है, याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपके सामने बी is the correct answer. यहां पर लक्ष्मीनाथ है, एक मंदिर ये भी पूछे ना कि राजस्थान का प्रसिद्ध लक्ष्मी नारायण मंदिर कहाँ है, तो याद रखिएगा राजस्थान का जो प्रसिद्ध लक्ष्मी नारायण मंदिर है वो कहाँ है? कमेंट करके बता सकते हैं आप, बताइए फटाफट। राजस्थान का प्रसिद्ध लक्ष्मी नारायण मंदिर कहाँ है, बताइए। कामा भरतपुर में नहीं रहा अब। अब जो कामा स्थान है ना, कामा, ये आ गया है कौन से जिले में? डीग जिले में, ठीक है, ये बीकानेर में है। लक्ष्मी नारायण मंदिर कहाँ है? याद रखिएगा बीकानेर के अंदर। लीजिए अगला, अगला है बंगाली मीठा पान की खेती का आदर्श मॉडल कौन सा जिला बनाया गया है? बताइए। बंगाली मीठा पान की खेती का आदर्श मॉडल किसे बनाया गया है?
बंगाली मीठा पान, बताइए। बंगाली मीठा पान की खेती का आदर्श मॉडल जिला बनाया गया, चूरू, करौली, सवाई माधोपुर या चित्तौड़गढ़? तो याद रखिएगा वो है आपके सामने ऑप्शन नंबर है डी इज करेक्ट आंसर, याद रखिएगा चित्तौड़गढ़। कौन सा? बंगाली मीठा पान का। हम्म। अगला लीजिए, अगला है कि शीतलेश्वर महादेव से संबंधित असत्य कथन कौन सा है? कौन सा मंदिर है? शीतलेश्वर महादेव। देखिए बात करते हैं शीतलेश्वर महादेव मंदिर की, तो सबसे पहली बात तो यह है कि याद रखिएगा राजस्थान का ये जो शीतलेश्वर महादेव मंदिर है ये कहां पर है? तो याद रखिएगा झालावाड़ में। झालावाड़ में है। कौन सी नदी के किनारे है? तो याद रखिएगा चंद्रभागा नदी के किनारे। इस मंदिर का दूसरा नाम है चंद्रमौलीश्वर मंदिर, याद रखिएगा चंद्रमौली मंदिर या चंद्रमौलीश्वर मंदिर। ये जो है याद रखिएगा सिक्स एट नाइन ईस्वी, यानी कि राजस्थान का सबसे प्राचीन तिथि अंकित मंदिर है। कौन सा है? तिथि अंकित मंदिर। याद रखिएगा इसका जो निर्माण है वो राजा दुर्गण का एक सामंत है के सामंत जिसका नाम है वापक, उसके द्वारा ये करवाया गया है। तो शीतलेश्वर महादेव मंदिर का निर्माण राजा दुर्गण के सामंत है वापक, उनके द्वारा करवाया गया, ये ठीक है। राजस्थान का सबसे प्राचीन तिथि युक्त मंदिर है, ये भी ठीक है। ये चंद्रभागा नदी के किनारे है, बिल्कुल है, लेकिन ये आदिनाथ को समर्पित मंदिर नहीं है। नाम से पता चल रहा है किसको समर्पित है ये, तो ऑप्शन नंबर है वो है डी इज इनकरेक्ट, याद रखिएगा। ठीक है, याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है ये पूरा शीतलेश्वर महादेव मंदिर। लीजिए अगला, अगला है वर्ष 1968 में तनेश्वर महादेव से चोरी हुई दुर्लभ नीलम की प्रतिमा, जिसे अप्रैल 2023 में डिस्ट्रिक्ट एटोसी न्यूयॉर्क ने राज्य सरकार को पुनः सौंपा है, कहां अवस्थित है? सिरोही, उदयपुर, कोटा या झालावाड़? प्रतिमा किसकी है? 1968 के अंदर तनेश्वर महादेव मंदिर जो है वहां पर एक मूर्ति नीलम की प्रतिमा पुनः सौंपी गई, ये कहां है बताइए? सिरोही है, उदयपुर है, कोटा है या झालावाड़ है? तो ये भी कहां पर है याद रखिएगा उदयपुर में। ऑप्शन नंबर है बी इज करेक्ट आंसर.
लीजिए अगला। अगला क्वेश्चन है कि सरकारी कर्मचारियों और विद्यार्थियों में कौशल क्षमता को बढ़ाने हेतु हरिदेव जोशी पत्रकारिता और जनसंचार विश्वविद्यालय ने एमओयू किया है किसके साथ? ऐसा कौन सा विश्वविद्यालय है जिसके साथ हरिदेव जोशी पत्रकारिता और जनसंचार विश्वविद्यालय एमओ किया है? क्यों? क्योंकि सरकारी जो कर्मचारी है और विद्यार्थियों में कौशल क्षमता को बढ़ाने हेतु। तो याद रखिएगा ये है आपके कौन सी? माखनलाल विश्वविद्यालय। बता सकते हैं कहाँ है ये माखनलाल विश्वविद्यालय? कमेंट करना कि माखनलाल विश्वविद्यालय कहाँ है, बताइए बताइए। अगला अगला है निम्न में से पंचायतन शैली के मंदिर समूह में सम्मिलित नहीं है। देखिए पंचायतन शैली की आप बात करेंगे, पंचायतन शैली, पंचायतन शैली में जो भी मंदिर है याद रखिएगा वो किसे समर्पित है? विष्णु को समर्पित है, विष्णु को समर्पित है। यहां पर पूछा गया है कि पंचायतन शैली में शामिल नहीं है। अब देखिए इनको आप जब पढ़ेंगे ना ऑप्शन को, पंचायतन शैली का मतलब क्या है? ऐसा मंदिर जो भगवान विष्णु को समर्पित हो। हम्म। देखिए ऑप्शन है बुड्ढादीत मंदिर कोटा, जगदीश मंदिर उदयपुर, हरिहर मंदिर ओशिया और शांतिनाथ मंदिर कौन सा है? झालरापाटन। हाँ याद रखिएगा इनमें से जो ऑप्शन है वो है option number D is incorrect. कौन सा मंदिर पंचायतन शैली के मंदिर समूह में सम्मिलित नहीं है? तो वो है आपके सामने डी। याद रखिएगा शांतिनाथ मंदिर जो कि आपके कहां पर है? झालरापाटन। ठीक है, अगला लीजिए, अगला है नंदनी माता मंदिर जहां पौष पूर्णिमा को मेला भरता है। बांसवाड़ा है, झालावाड़ है, कोटा है या फिर अलवर? बताइए कौन सा है? नंदिनी माता का मंदिर जहां पौष पूर्णिमा को मेला भरता है। बांसवाड़ा है, झालावाड़ है, कोटा है या अलवर है? तो याद रखिएगा नंदिनी माता का जो मंदिर है वो है आपके कहां पर? बांसवाड़ा। बांसवाड़ा के अंदर भी तो घोटिया अंबा माता का मेला लगता है ना, ये भी याद रखिएगा।
बांसवाड़ा के अंदर ही तो छींच माता का मंदिर है, ये भी याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर है आपके सामने A is correct answer, Banswara. अगला लीजिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, पूछा जा रहा है राज्य का प्रथम सारस संरक्षण केंद्र स्थापित किया जा रहा है कहां पर? याद रखिएगा सारस, राजस्थान में सारक सारस जो संरक्षण केंद्र है ये कहां पर स्थापित किया जा रहा है? बंद बारेठा भरतपुर है, बृंदा बूंदी है, अटरू बारा है या झामड़ोली जयपुर है? बताइए बताइए इसका आंसर क्या होगा? बिल्कुल शाबाश, याद रखिएगा राज्य का जो प्रथम सारस संरक्षण केंद्र है वो कहां बनेगा? बृंदा बूंदी में। चलिए एक बताइए कि राज्य का प्रथम कुर्जा कंजर्वेशन कहां पर, कुर्जा संरक्षित क्षेत्र, राज्य का प्रथम कुर्जा संरक्षित क्षेत्र कहां पर स्थापित, बताइए ये भी बताइए इसका आंसर क्या होगा?